हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ अपने channel daily dose of Smita's life में। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो चलिए आज बनाते हैं अरबी पत्ते की सब्ज़ी, जो काफ़ी टेस्टी लगती है खाने में और ज़रूर खाना चाहिए। इस सीज़न में ही ये पत्ता होता है तो ज़रूर इसे खाना भी चाहिए, हर एक चीज़ का टेस्ट लेना चाहिए। तो सबसे पहले मैंने अरबी पत्तों को काट लिया है और उसके बाद मैंने मसालों की तैयारी कर ली है। मसाला में मैंने ढेर सारा लहसुन लिया है, हरी मिर्च, दो टमाटर और एक प्याज लिया है। तो सारी चीज़ों को मैं मिक्सी जार में डाल दे रही हूँ और इसे अच्छा से इसे ग्राइंड कर लें। और इसमें पानी देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि टमाटर प्याज में अच्छे से पीस जाएंगे। और उसके बाद मैंने डाली है काली मिर्च और सरसों। आप काला डालें चाहे पीला डालें, मैं पीला ही डाल रही हूँ। दो चम्मच मैंने पीला डाला है। और हाँ, ध्यान में रखें, अगर काला सरसों डाल रहे हैं तो वो उसकी मात्रा कम होनी चाहिए, नहीं तो वो सब्ज़ी में क्या होता है थोड़ा सा कड़वापन आ जाता है। तो इसलिए मैंने पीला सरसों ही यूज किया है। तो देखिए इसका मैंने मसाला तैयार कर लिया है और अब इसमें इसे एक कटोरे में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। और इसमें बाकी के मसाले जैसे एक चम्मच बड़े चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर टेस्ट के अकॉर्डिंग, और जीरा पाउडर आधी चम्मच, और लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से डालें, खाते हैं जिस हिसाब से, तीखा कम जो भी है। और उसके बाद कलरफुल कलर के लिए थोड़ा सा मैंने इसमें कश्मीरी मिर्च भी मिला दिया था। और अब इसे मैं साइड कर दे रही हूँ। और अब इसे मैं कच्चू पत्ते को, जो कच्चू पत्ता या अरबी पत्ता हम इसे बहुत नाम से बोला जाता है, तो इसे हम लोग की तरफ कच्चू भी बोला जाता है, कच्चू का पत्ता और अरबी भी, तो दोनों बोला जाता है। तो इसे मैं धो ले रही हूँ। हालांकि इसमें कुछ गंदगी रहती नहीं है, आराम से एक दो पानी से धोइएगा तो बाकी सब साग के अपेक्षा इसमें कोई गंदा बालों वगैरह नहीं रहता है। तो इसे मैंने धो लिया है। और जो भी सावन में नॉनवेज छोड़े हैं ना, तो उनके लिए एक मछली के जगह पर ये अच्छा ऑप्शन है। जो अगर खाते हैं, जो नहीं खाते तो उनके लिए सिर्फ अरबी पत्ते की सब्जी है। तो चलिए मैं कढ़ाई चढ़ा दे रही हूँ और उसमें मैं तेल थोड़ा सा एक चम्मच के करीब तेल डाल दे रही हूँ। और उसमें थोड़ा सा मैं डाल दूँगी जीरा। जीरा जब अच्छे से कड़क जाए, जब लाल हो जाए, तब उसमें थोड़ा सा मैंने प्याज डाला है। प्याज और हरी मिर्च भी है, थोड़ा सा ही डाला है, आप इसे ज़्यादा भी डाल सकते हैं।
क्या, क्योंकि प्याज का टेस्ट तो अच्छा ही लगेगा तो जो नहीं खाते हैं सावन में उसे स्किप भी कर सकते हैं, या ऐसे भी जो प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो लहसुन और प्याज को स्किप कर सकते हैं। और जब प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसमें बीच बीच में चलाते भी रहें और तब इसमें डाल दें अरबी के पत्ते। और आँच को मीडियम पे रखें, तेज़ पे ना रखें। तेज़ पे रखने से क्या होगा कि इसका जो पानी जो इससे छूट निकलेगा ना तो वो तुरंत सूख जाएगा। तो थोड़ा सा मतलब मीडियम आंच पे रखें। इसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिएगा ना तो तुरंत गल जाता है, क्योंकि इसे मुझे पकाना नहीं है, थोड़ी देर बस इसको भूनना है बस, और कुछ नहीं। इसको मतलब सिर्फ सॉफ्ट करना है ताकि इसका थोड़ा सा हल्का सा कच्चापन निकल जाए। और उसके बाद एक बाउल में मैंने ले रखा है बेसन। आप जिस हिसाब से आपका अरबी का पत्ता है उसी हिसाब से बेसन ले लें। और उसमें नमक, हल्दी, मिर्च पाउडर, जो जो चीज़ आप खाते हैं, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, जो भी आप डालना चाहते हैं, ये आपके हिसाब, अपना हिसाब है। और इसमें मैंने थोड़ा सा मिला है अमचूर पाउडर, क्योंकि कभी-कभी होता क्या है कि अरबी के पत्ते जो है ना वो थोड़ा सा खाने के बाद मुंह में ईचिंग होती है और गर्दन में भी, गले में भी होती है। और मैंने थोड़ा सा वही पिसा हुआ मसाला डाल दिया और पानी डाल के अच्छे से इसका एक बैटर तैयार कर लिया है। तो इसीलिए या तो नींबू डालें, अगर अमचूर नहीं है तो नींबू डालें। तो देखिए इसका अरबी पत्ता का कच्चापन निकल गया। अब उसमें जो बेसन घोल के मैंने रखा था उसे डाल दीजिए। जस्ट ये बेसन की सब्जी जो बनाते हैं ना उसी तरह से इसको फिर इसे बनाना है। तो इसको अच्छे से मिला लें और धीरे धीरे चलाते रहें और आंच को इस समय एकदम कम रखें ताकि बेसन भी पक जाए और जले भी नहीं, तो दोनों चीज़ हो जाएगा। आंच को बिल्कुल लो रखें और इसे बीच बीच में चलाते रहें। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ था, मज़ा आ गया था खा के। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ नो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दें और ऑल में करके नोटिफिकेशन बेल को दबा के सब्सक्राइब कर दें जो जो भी मेरे लिए न्यू है। और हो सके तो शेयर भी करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो चलिए उसके बाद मैंने ले लिया एक थाली, उस पर मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया और उस पर सारा जो बैटर है ना अरबी पत्ते की सारी मतलब डाल दे रहे हैं। और उसके बाद इसे, अभी तो बहुत गर्म है तो मैं चम्मच से ही फैला रही हूँ, और नहीं तो थोड़ी ठंडी हो तो आप इसे बाद में मैंने हाथ लगाया है, लेकिन इसे अच्छे से दबा दबा के इसका एक एक लेवल में इसको चारों तरफ से दबा दबा के, ताकि मोटा पतला ना रहे, इसलिए एक लेवल में इसे फैला लें।
फैलाने के बाद मैंने हाथों से इसका साइड भी एक जैसा कर दिया था ताकि उबड़ खाबड़ ना लगे। तो उसी आप आप अपने हिसाब से जैसे बेसन की बनाते हैं ना, उसी तरह से इसे बना लें। और एक बनता है स्टीम देख के भी तो मैंने ये ये दूसरी तरह से आज बनाया है। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा और उससे ज़्यादा आसान मुझे ये लगा। और वो भी टेस्ट दोनों का बराबर ही रहता है, लेकिन ये थोड़ा सा मुझे उससे आसान लगा, जैसे पत्तों में बेसन लपेट लपेट के बनाते हैं उस हिसाब से। तो देखिए इस तरह से जब ठंडा हो जाए और अगर जल्दी है आपको तो थोड़ा सा जब ये हो तो ऐसा फ्रिज में रख दे। और मैंने भी फ्रिज में रख दिया था ताकि जल्दी ठंडी हो और मैं बनाऊँ। और उसके बाद आपको जिस हिसाब से शेप में काटना है आप काट ले, बड़े छोटे जो भी शेप में काटनी हो और आप काट लिए। उधर मैंने कढ़ाई भी चढ़ा के रखा है, तेल गर्म होने दे दिया है ताकि इसे फ्राई करें। और हाँ, अगर आप फ्राई नहीं भी करना चाहते हैं तो आप इसे सेलो फ्राई करके या नॉन स्टिक पे थोड़ा बहुत उलट पलट करके आप पका सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये सारे चीज़ इसके पक चुके हैं। तो थोड़ा सा ये करके आप डीप फ्राई नहीं भी करें तो भी चलेगा। आ, लेकिन मुझे थोड़ा इस सब्ज़ी, ये सब्ज़ी बहुत पसंद है तो मैंने डीप फ्राई कर लिया था। और जो तेल कम खाना चाहते हैं तो सेलो फ्राई करके या नॉन स्टिक पे एक चम्मच तेल में ही भी सारा सेक सकते हैं। तो ये भी आप तरीका अपना सकते हैं। तो इधर देखिए कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया, गरम है। और अब मैं देख ले रही हूँ कि गरम हुआ है कि नहीं। उसके बाद सारे जो काट के रखे हैं ना शेप में, उसको सारे डाल देने हैं और इसे डीप फ्राई कर लेना है। और इसी तरह से सारे तल लेने हैं। और बीच बीच में, और इसे मीडियम आंच पे ही रखें, बिल्कुल लो भी नहीं और लो टू मीडियम पे रखें, क्योंकि बहुत हाई कर देने से फिर ये जल जाएंगे। तो इसे लो टू मीडियम पे ही रखें और जितना आ सके कढ़ाई में आप डाल दें। इसीलिए मैंने चौड़ा मुँह का लिया है ताकि जल्दी हो जाए। और ये सब सब्ज़ी बनाने में थोड़े से टाइम ज़्यादा लगता है, तो मतलब इसीलिए मैंने चौड़ा मुँह का कढ़ाई लिया है ताकि जल्दी से सारे फ्राई हो जाए। तो इसी तरह से सारे फ्राई कर लें और निकाल लें उसके बाद। और आप इसे नाश्ते के रूप में भी खा सकते हैं चाय के साथ, काफ़ी टेस्टी लगती है खाने में। और मतलब सूखे बच्चे लोग भी आराम से खा लेते हैं पकौड़ी समझ के। तो वो भी आप नाश्ते के जैसा भी इसे यूज कर सकते हैं और सब्ज़ी में भी डाल सकते हैं। तो बाकी का जो बैच बचा है मैं उसे फ्राई कर ले रही हूँ। और उसी तरह से सारे जितने भी अरबी पत्ते के मैंने बना के रखे थे पकौड़े, वो तैयार हो गए हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं। और इसमें सॉस मिला के बच्चे लोग खा लेते हैं आराम से। तो उसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल जो बचा था उसी में मैंने डाल दिया पंचफोरन, लाल मिर्च और तेज़पत्ता।
और इसे अच्छे से पकने दें। मिर्च वगैरह जो भी है लाल हो जाए अच्छे से और पंचफोरन भी अच्छे से कड़क जाए। तो उसके बाद इसमें डाल दें जो मसाले जो पीस के रखे थे वो सारे मसाले इसमें डाल दें और इसे अच्छी तरह से ढक ढक के पकाएं। ऐसे भी ये बहुत उड़ रहे थे तो इसे ढक ढक के पकाएं। और उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल दें नमक भी, या आप बाद में भी डाल सकते हैं, पहले भी डाल सकते हैं। मैंने उस कटोरी में जो भी मसाले लगे थे ना पानी डाल के उस मसाले में मैंने डाल दिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी डाल दिया और इसे अब पकने दें। तो देखिए अब पक के तैयार है। सरसों मसाला को काफ़ी भूनना भी नहीं रहता, लेकिन फिर भी देखिए साइड से और जितने भी तेल थे ना रिलीज हो गए। तो अब इसमें आप डाल दें पानी। और मुझे खाने हैं चावल में तो मैंने इसमें अच्छे खासे पानी डाले हैं। और ऐसे भी अभी ये मतलब जब उबलेंगे तो थोड़ा सा इसका थिकनेस बढ़ेगा और जब भी वो अरबी पत्ते के पकौड़ी इसमें डालेंगे तो वो भी पानी ऑब्जर्व करेगा। तो इसलिए अभी के हिसाब से रस इसका ठीक है, ग्रेवी। और उसके बाद जब खौलने लगे तो सारे पकौड़े इसमें डाल दें और थोड़ी देर उबाल आने दें इसमें, ताकि इसमें भी रस अच्छे से आ जाए, रस का टेस्ट जो है पकौड़े में आ जाए। और लास्ट में मैंने नींबू भी डाल दिया। डर था कि कहीं मुंह में खुजली ना होने लगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल दिया। तो इससे खट्टापन, सरसों मसाला खट्टा भी अच्छा लगता है। तो आप दो जगह नींबू डाल सकते हैं, जिस समय बेसन में या जब साग के बाद बेसन डालें, कहीं भी आप यूज कर सकते हैं अमचूर और बेस नींबू। आप किसी भी प्रक्रिया में ये दोनों चीज़ डाल सकते हैं ताकि आपके मुंह में इचिंग ना हो, क्योंकि इचिंग होती है कभी-कभी, तो इतनी मेहनत बेकार हो जाएगी। तो नींबू और अमचूर का यूज़ तो ज़रूर ही करें इस रेसिपी में। कभी-कभी तो अरबी काटने में भी हाथ में इचिंग होने लगता है, तो उस जगह आप सरसों का तेल हाथ में लगा लें। और तो देखिए सब्ज़ी बन के तैयार है और ऊपर से धनिया पत्ता से मैंने गार्निश कर दिया। तो कैसा लगा मेरा वीडियो, पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर सब कुछ कर दीजिएगा नोटिफिकेशन बेल के साथ। तो चलते हैं, मिल चलिए मिलते हैं कुछ और रेसिपी के साथ और हेल्दी रेसिपी के साथ, हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thank you, thanks for watching.